क्या आपको पता है कि सोने के बाद हमारे दिमाग और हमारे शरीर के साथ कौन कौन सी घटना घटती है? सोने के बाद लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? सोने के बाद लोग डर से उठ क्यों जाते हैं? कभी कभी ऐसा होता है कि हम जग जाते हैं लेकिन हमारा शरीर, हमारा पैर, पूरा मुंह, हाथ सब काम नहीं करता। ऐसा क्यों होता है? आज हम इन्हीं सारे सवालों के जवाब देने वाले हैं। और इस नींद के कई सारे रहस्य को सुलझाने के लिए दुनिया के कई सारे मेडिकल टीम लगी हुई है, लेकिन अभी तक इसके रहस्य पे रहस्य बने हुए हैं। तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ और मैं हूं विवेक आनंद, और बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को जरूर यहाँ सब्सक्राइब कर लेना। वैज्ञानिकों की माने तो हम नींद में दो स्टेज से होकर गुजरते हैं, एक रैपिड आई मूवमेंट, एक non rapid eye movement. Rapid eye movement तो बाद में आती है, पहले आती है नॉन रैपिड आई मूवमेंट। इसमें तीन स्टेज आते हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट और सेकंड में जो हम सोते हैं हल्की सी नींद आती है, वही है फर्स्ट और सेकंड। इसमें हल्की नींद आती है, हम अपने दिमाग पे कुछ ना कुछ कंट्रोल रखते हैं। कोई अगर हमें जगाना चाहे तो हम जल्दी से जग जाएंगे, लेकिन इस समय हमें काफ़ी ज़्यादा आराम महसूस मिलता है और हमारे शरीर में जो मसल्स हैं वो धीरे धीरे रिलैक्स महसूस करने लगते हैं। हमारा ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, हमारी धड़कन स्लो हो जाते हैं, हम धीरे धीरे सांस लेने लगते हैं, काफ़ी सारी बदलाव आ जाती है शरीर के अंदर। उसके बाद आती है तीसरी स्टेज। ज़्यादातर समय हम इसी स्टेज में बिताते हैं। इसमें हम काफ़ी ज़्यादा गहरी नींद में चले जाते हैं। इस समय हमारे पूरे बॉडी रिलैक्स हो जाती है, हमारे सारे मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इस वजह से हमारा मसल्स रिप्लेस होने लगता है। जो लोग ज़्यादा वर्कआउट करते हैं, जो ज़्यादा मेहनत वाले काम करते हैं, उनको ज़्यादा गहरी नींद आती है, क्योंकि उसके मसल्स रिप्लेस होते रहते हैं, उसके सेल रिप्लेस होते रहते हैं। इस वजह से वो लोग ज़्यादा रिलैक्स महसूस करते हैं, ज़्यादातर इसी स्टेज में रहते हैं। उस समय काफ़ी गहरी नींद रहती है। अगर इस स्टेज में आपको कोई जगाना चाहे तो उस समय आप काफ़ी घबरा कर जगेंगे। इसके बाद आती है रैपिड आई मूवमेंट, जिसे कि रैम भी कहा जाता है। इस स्टेज में काफ़ी ज़्यादा हम सपने देखते हैं, इसी स्टेज में ज़्यादातर समय व्यतीत करते हैं। और ये जो सारे स्टेज हम बताए, ये सारे स्टेज रात भर में लगभग तीन से चार बार, पांच बार रिपीट होते रहती है। और यह रिपीट जो होती है, इसमें से लास्ट के जो स्टेज है रैम स्टेज, उसकी टाइमिंग बढ़ती है उसकी टाइमिंग बढ़ती है। पहले कुछ मिनट की होती है रैम स्टेज, उसके बाद वो बढ़ती जाती है। और जो नॉन रैपिड मूवमेंट है, इसकी जो लास्ट स्टेज थी, तीसरी स्टेज, यह धीरे धीरे घटती जाती है और हम सपनों की दुनिया हमारे लिए बढ़ती जाती है। आपको समझ में आ गया कि सोने के बाद हमारे पूरे शरीर का मसल्स रिलैक्स हो जाता है। इस वजह से वोकल कॉर्ड और हमारा फूड नली जो है उसके मसल्स भी काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स हो जाते हैं। इस वजह से यह सिकुड़ जाते हैं, जिससे हमारा फूड नली सिकुड़ जाती है। किसी किसी का यह फूड नली कुछ ज़्यादा ही सिकुड़ जाती है, इस वजह से वह खराटा लेने लगते हैं। हमारे जो वोकल कॉर्ड होते हैं, जिससे कि हम आवाज़ निकालते हैं, उसकी जो नली होती है जिससे आवाज़ निकलती है, उसी से हम लोग सांस भी लेते हैं। और जब हवा अंदर बाहर जाती है, यह नली काफ़ी ज़्यादा सिकुड़ जाती है तो यह आवाज़ करने लगती है। इस वजह से बहुत सारे आदमी खराटा लेने लगते हैं। तो आप समझ जाइए कि वह खराटा क्यों ले रहा है। नींद की ये जो दो लास्ट स्टेज है, इसकी कुछ खामियां भी है। इस दोनों स्टेज में पहुंचने के बाद हमें सुगंध नहीं आती है, नाक की जो इंद्रियां हैं वह काम करना बंद कर जाती है, इस वजह से हमें सुगंध नहीं आती। इस वजह से काफ़ी सारे खतरनाक घटना भी घट जाते हैं, जैसे कि कोई आदमी घर में सो रहा है और आग लग गई तो उसे पता ही नहीं चलता कि आग लग गई, और जब उसकी नींद खुलती है तो उस समय काफ़ी ज़्यादा देर हो जाती है। एक और जो हमारा शरीर पूरे बॉडी टेम्परेचर को कंट्रोल करके रखता है, उसे मेंटेन करता है, लेकिन जब नींद में हम ये दोनों स्टेज में पहुंचते हैं तो हमारा शरीर इस बॉडी टेम्परेचर को फ्री कर देता है, जिससे कि अगर आपको ज़्यादा गर्मी लग रही है या फिर ज़्यादा ठंडी लग रही है तो उससे ज़्यादा आप परेशान होंगे। इसी स्टेज में हम अचानक से डर जाते हैं क्योंकि हमारा शरीर स्लीप पैरालाइज में रहता है। इस समय ऐसा होता है कि हमारा दिमाग जो रहता है काफ़ी ज़्यादा बिजी रहता है, काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा होता है। इसी स्टेज में हमारा दिमाग जो रहता है वो लॉन्ग टर्म मेमोरी, जो कि ज़्यादा दिनों की मेमोरी जिसको हम यूज नहीं करते हैं, उस मेमोरी को डिलीट करने की कोशिश करता है, उसे डिलीट करता है। इसीलिए हर चीज़ को आपको रिमेम्बर करके रखना चाहिए। और जब हमारा दिमाग बिजी रहता है और हमारा शरीर पैरालाइज हो जाता है तो उस समय अचानक से कुछ ऐसी यादें आ जाती है सामने, कुछ ऐसा दृश्य हमारे सामने आ जाता है जिसके कारण हम डर जाते हैं। और इसमें कुछ ऐसा होता है कि हमारा दिमाग तो काम कर रहा है लेकिन हमारा शरीर तो पैरालाइज है, इसी वजह से हमारा हाथ पैर कुछ भी काम नहीं करता, हमारा मुंह काम नहीं करता, जिससे कि हम बोल नहीं सकते। ऐसा इसीलिए होता है कि नींद में कई सारे हार्मोन रिलीज होते हैं जो कि पूरे मसल्स को रिलैक्स दे देता है और हमारा दिमाग तो काम करते रहता है। अगर कोई जीवन में काफ़ी ज़्यादा बिजी है और वह नींद पूरी नहीं कर पाता है, इस वजह से बुढ़ापा भी जल्दी आता है। हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं, साइंटिस्ट के अनुसार आपने बूढ़े आदमी को जरूर देखा होगा, वह काफी कम सोते हैं, चार से पाँच घंटा या दो तीन घंटा ही सोते हैं। और वहीं बच्चे और जवान को काफी ज्यादा नींद आती है, वो काफी ज्यादा सोते हैं। ऐसा इसीलिए होता है कि जो बच्चे और जवान हैं इसके शरीर में काफी ज्यादा सेल रिप्लेस होते हैं, काफी ज्यादा मसल्स बिल्ड होती है। आप ज़्यादा सोइएगा तो आपका चेहरा ज़्यादा ग्लो करेगा। ये सब इसी रिप्लेस सेल की वजह से होता है। और वहीं बुढ़ापे में ऐसा नहीं होता, वहां पर कम सेल रिप्लेस होते हैं, मसल्स बिल्ड ही नहीं होती, इस वजह से बुढ़ापे में काफी कम नींद आती है। और नींद में हमारा इम्यूनो सिस्टम भी बिल्ड होता है, वहीं बुढ़ापे में इम्यूनो सिस्टम काफी ज्यादा वीक होता है, वह बिल्ड नहीं होता है, इस वजह से भी काफी कम नींद आती है। इसीलिए अच्छी नींद लेनी चाहिए, इससे आपका ही फायदा है, आपके हेल्थ के लिए ही ये ब्रेन काम करता है। नींद से जुड़ी इतने सारे अनसुलझे रहस्य कि हम एक वीडियो में इसे नहीं बता सकते, तो अगले वीडियो में जरूर मुलाकात होगी एक नई टॉपिक के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर ठोक देना।